सो गाइस क्या आप भी पाइथन के अंदर परेशान हैं? जब आप यहाँ अपने सीएमडी में पाइथन इस तरीके से लिखते हैं और एंटर करते हैं तो यहाँ पे आपका Microsoft Store जो है वो ओपन हो जाता है, बल्कि यहाँ पे आपका पाइथन ही नहीं चलता, ठीक है? तो अगर आप इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो चलिए मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर देता हूँ, ठीक है? कैसे होगा ये सॉल्व, जरा उसको देखिए। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सर्च बार में जाना है और यहाँ पे लिखना है मैनेज ऐप एग्जीक्यूशन आलियाज, ठीक है? इसको आपको सर्च कर लेना है तो ये मिल जाएगा आपको, ठीक है? इसे ओपन कर लीजिएगा कुछ इस तरीके से और इसके अंदर देखिए आपको नीचे ऐप इंस्टॉलर दिखेंगे दोनों, इसको आपको यहाँ पे ऑफ कर देना है, ठीक है? जैसे ही आप इन दोनों ऐप इंस्टॉलर को ऑफ कर दोगे देन आपका यहाँ पे जो पाइथन है वो सक्सेसफुली वर्क करने लग जाएगा। और जब आप फिर से यहाँ पे पाइथन लिखते हैं इस तरीके से और एंटर करेंगे तो यहाँ पे अब कोई भी आपका Microsoft Store ओपन नहीं होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जब मैंने अभी पाइथन यहाँ पे लिखा तो यहाँ पे मेरे जो पाइथन का जो वर्जन है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। जैसे देख पा रहे हैं 3.11.1 और यहाँ पे मेरा पाइथन का जो शेल है वो भी यहाँ पे ओपन हो गया है और मैं यहाँ पे कुछ भी क्वेश्चन वगैरह डालूँ तो उसका आंसर भी आपको देखने को मिल जाएगा। सो उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो है लेकिन काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा, तो आप इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching our video, have a nice day.